जैहिंद मेरे सब्सक्राइब दोस्तों को मैं अब से एक आप सभी का स्वाध करता हूं आप से इपने चनल डे टुडे लर्निंग पर तो दोस्तों आज हम लोग करने वाले हैं ससीजीडी 223 के लिए हिंदी का सुपर फास्ट मैर्थन क्लास जिसमें की होगे असीप प्रसन दोस्तों इन असीप प्रसन को हम लोग 2x के स्पीट से करेंगे जिससे की आप लोग को कम समय में ज़रा ज़रा कोश्चन मिल सकें और उस कोश्चन का पूरा डिटेल्स में एक्स्प्रेनेशन भी हम लोग पढ़ने वाले हैं तो चले दोस्तों देर नहीं करते हैं हम लोग अपने 323 क्लास का सुरुवात करते हैं कोई लक्ष ऐंसान के साहस से बड़ा नहीं और हाला वही में यहां दोस्तों अपने हिम्मट रहे कि हम इस को निकाल सकते हैं बस वही हिम्मत आपको सीलेक्षन दिलाईगे और उस हिम्मत के भरसे आप लोग मैनत कीजे पुरा खतरनाक अब ह्रद कीज़े चलिए दोस्तो आज के हम अपने इस class का शुरूात करते हैं आज के हमारा पहला कोशों है दोस्तो दिए गए सब्द के सम federal का चैन करें समनerson chamल वह सब्द बोले तो प्रवाची सब्द इसका बता है कमल कमल का प्रवाची क्या होता है अमिय, अम्रित, अर्विंद या आयन दोस्तो प्रवाची सब्द मतलब क्या होता है प्रवाची सब्द मतलब होता है दोस्तो एक सब्द के बहुत सारे अर्थ होता है तो वही कमल कमल का और क्या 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 और क्या कि हम लोग बोल सकते हैं तो वही होता है दोस्तो प्रवाची सब्द या समनाथी सब्द तो कमल कमल का प्रवाची सब्द क्या होगा अमिय अम्रिद अर्विंद या आयतन तो दोस्तो कमल का जो प्रवाची सब्द होता है वह होता है हमारा अर्विंद कमल यानि इसके बाद देखते हैं अम लोग अमिय का प्रवच्ची सब्द क्या क्या होता है तो दोस्तों जो अमिय है इसका प्रवच्ची सब्द होता है हमारा प्यूस हो गया सोम हो गया प्यूस हो गया सोम हो गया जीवक नोदक हो गया अम्रित हो गया सुधा हो गया यह सब जो होता है वह हमारा अम्रित का प्राच्छी सब्द होता है ठीक है दोस्तों इसके दोस्तों आयतन आयतन का प्राच्छी सब्द क्या क्या होता है दोस्त तो आयतन जो है इसके पाश्य सब्सक्राइब होता है दोस्तो हमारा समाई, मंदिर, मकान, घर जी है दोस्तो आयतन का पाश्य सब्सक्राइब होता है अगला कोशन है दोस्तो हमारा दिये गए वाक्यों में टूटी बताना है तूटी इसमें से क्या होगा जैसे कि प्रधान चारे ने हिंदी अध्यापक को बुलाएं तो दोस्तो इसमें क्या तूटी है क्या प्रधान चारे ने में तूटी है या हिंदी अध्यापक को बुलाएं इसमें टूटी है तो दोस्तो इसका exact answer क्या होगा तो दोस्तो इसका exact answer होगा को बुलाएं यानि कि option 3 यानि कि 3 नमर जो है हमारा ओर टूटी है को बुलाएं तो दोस्तो इसका सही वाक्य क्या होगा तो दोस्तो इसका सही वाक्य होगा परधान चारे ने हिंदी अध्यापक को बुलाएं, प्रहंचारे ने हिंदी अध्यापक को बुलाया, दोस्तो यहाँ पे बुलाएं का जगा पर क्या होगा दोस्तो, बुलाया होगा, ठीक है दोस्तो, I hope कि एक कोश्चन आप लोगो समझ में आया हो, अगले कोश्चन के तरब चलते हैं, अगला कोश्चन है हमारा द जगा पे दूस्त क्या मेरकों होगा या मुझे होगा या किसी बदलाव की आउशकता हिकاتा ही तो दोस्त्तो हमारा Tit मिसको सब्क्राप यानि कि इस प्रस्च में किसी की बदलाव की आउशकता जोते है बिल्कुल भी नहीं है अला को सिर्थ हमाने नियम के विरूद बाततह वाक्यान्स के लिए एक सब्द होगा दोस्तो समाने नियम के विरूद बाततह मतलब समाने नियम के विरूद जो बात कहा जाता है उसके लिए कौन सा इसमें से वाक्यान्स सही है दोस्तो विवाद होगा इसको विवाद कर सकते हैं या सनवाद कर सकते हैं तो दोस्तो सामाने नियम के विलुदी जिसमें बात क्या रहता है उसको हम लोग करते हैं अपवद, जासें नहीं कर रहता है आज दूसें दोस्तो कुछ अपवद होता है, तो वहीं होता है इसके लगाता क्पर दोस्तो लुए योग सो सहयोगी से जो बात होता है उसको करते है सनवाद इसके रावा हमारा आगला कोशन है मेरी गाय को छुने का उत्सा कभी कोई नहीं कर सकता क्योंकि वह मालती है दोस्तों इसमें क्या रेखानकी जो भाग है उसके जगापे हम दो इसमें क्या suitable मतलब वाक्य इसमें बैठा सकते हैं तो मेरी गाए को छुने का उत्सा कभी कोई नहीं कर सकता है तो मेरी गाए को छुने का उत्सा तो इसके जगापे क्या है यह बरासता है दोस्तो अप्शन नमर A मेरी गाए को छूने की महनत या option number B दोस्तो मेरी गाए को छूने का हिम्मत या option number C दोस्तो किसी बदलाव क्या हो सकता नहीं या option number D दोस्तो मेरी गाए को छूने का साहस मेरी गाए को छूने का साहस दोस्तो इसमें से कौन सा होगा देखिए दोस्तों D number option A number option जैसा है बिल्कुल बस इसमें मात्रा का थोड़ा अंतर है इसमें जो है छोटी हुए इसमें दोस्तों बड़ी हुए है तो दोस्तों इसमें क्या होगा तो दोस्तों इसका exact answer है हमारा option number D जी हां दोस्तों जो कि है मेरी गाय को छूने का साहस देखिए दोस्तों इसमें छूने का साहस ऐसे लिखा हुआ है यानि कि इसमें जो है हमारा जो है इसमें हमारा छूने का साहस जी है दोस्तों इसमें मात्रा वही है बस इसमें साहस लगा हुआ है इसमें जो है उत्सा होता ह गय को छुने का उत्सा नहीं होता है। गय को छुने का सहस कोई कर सकता है। तो दोस्तो Option Number D जो है बिल्कुल सही होगा। अलाग कोच ने हैं। दोस्तो हमारा मुझे मजा आती है। रिखाएं की वाक्य की टूटी बताईए मुझे मज़ा आती हैं दोस्तों मज़ा आती है मज़ा आती है के जगा पर क्या होगा मज़ा आती है इसमें मतलब क्या टूटी है इसमें क्या कारण क्या चीज का टूटी है लिंक के कारण टूटी है वजन के कारण टूटी है दोस्त सब्सक्राइब के सब्सक्राइब करता हो делают it जोटी सी हो जाएगा, इस प्रकार के इस प्रकार इस प्रश्ण में एक सब्द चार अलग अलग प्रकास से लिखे लिखे गए हैं जिसमें से केवल एक को सही धंक से लिखा गया है मतलब कि दोस्तो इसमें असुद्धवरतनी को छाटना है और सुद्धवरतनी को चुन्दा है तो दोस्तो इसमें सुद्धवरतनी किसका है अप्शन में A है दोस्तो अनाधिकार अप्शन मे exact answer है ओ जाएगा हमारा option number तो दोस्तो इसमें exact answer है ओ होगा हमारा अन अधिकार जो कि हमारा option number c है next question दोस्तो हमारा station पहुँचते ही वह phone कर दिया इसमें क्या होगा दोस्तो इसमें क्या तूटी है उसको पाचानना है तो इस टेशन पहुंच्टे ही फांट कर दिया Soren कर दिया में दोस्तोग कोई टूटी नहीँ है एस & पहुंच्ट इस ही तुच्छटी है या वह तुच्छ तो दोस्तो इसका इसका एक तरस लिब हाया दोस्तो इस हुआ खुला कोचर नए वह कर दोस्तों उसने फॉन कर दिया क्या होगा दोस्तों उसने फॉन कर दिया जी है दोस्तों एक्षेशन पहुंचते ही उसने फॉन कर दिया अले कोशें कि तब चले दोस्त अगला कोशें नहीं हमारा तीनो डैस के स्वामी है इसलिए त्री लोग की नाथ कहलाते हैं कहलाते हैं अगला कोच है दोस्तो हमारा मैं आपका दर्शन करने आया हूं दोस्तो इसमें रिखाएं की वाक्य है रिखाएं की जो भाग है उसके जगा पर क्या सूटेबूल इसमें बठा रहे जा सकता है तो दोस्तो मैं आपका दर्शन करने आया हूं कि जगा पर किसी बदल होगा मैं आपके मैं आपके दर्शन करने आया हूँ मैं आपके दर्शन करने हो नहीं कि option number c हो जाएगा अगला कोच है दोस्तो हमारा रिक्तिसान को भढ़ना है दोस्तो इसमें 10 से गहने बनते हैं तो दोस्तो गहने किस से बनते हैं तीन से सोना से लोहा से या तीन से सोने से लोहे से या सोना से तो दोस्तों इसका एक टंसर क्या होगा तो दोस्तों इसका एक टंसर होगा हमारा option में B यानि कि शोने से गहने किसे बनते हैं दोस्तों तो सोने से बनते हैं अगला question दोस्तों हमारा वह बात जो जन सधारण में चलती आ रही है इस वाके के लिए एक साथक सब्द देजिए तो दोस्तो इसमें से कौन साथ सा वाके है जो जन सधारण में चलती आ रही है कुप मडुक या आप्सन में भी है दोस्तो किवदंती आप्सन में सी है दोस्तो किकतर्क किकर्टव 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 कापोल कलपित जो है इसका मतलब किसी आधार के मं अपने मन से मं से बना लेना खुला एक उनि का यता है तो इसको एक और की मुहाबरे का अर्थ बना तो कथा के बैगन मुहाबरे का क्या आर्थ होगा मन गढ़क बाते या क्रीपन व्यक्ति या असंभव वस्तू या केवल दूसरों के लिए उपदेश तो दोस्तों कथा के बैगन का एक्जेक्ट एंसर क्या होगा दोस्तों कथा का बैगन का एक्जेक्ट एंसर होगा हमारा मन धरक सोज दोस्तों केवल दूसरों के लिए उपदेश केवल दूसरों के लिए उपदेश यानि कि option number डी जो है ओ मिल्कुल सही जवाब होगा मन धड़क बाते दोस्तों क्या होता है तो ख्याली पुलाव पकाना ठीक है दोस्तों अगले कोचन दोस्तों हमारा मेरी डैस है कि मुझे चार दिन की छुट्टी चाहिए तो दोस्तों मेरी प्राथना है या मेरी याचना है या मेरी पूजा है या मेरी आराधना है तो दोस्तों क्या होगा तो दोस्तों मेरी प्राथना है कि मुझे चार दिनों की छुट्टी चाहिए अगला कोचन दोस्तों हमारा आख लगाना मुहाबरे का सही अर्थ है जप्पी आना अला कोच दोस्तो हमारा सदभाऊसा एक सब्सब्स टो धोन सब नेंग Doll सब्हाऊसा और साव कले होगा या शन्म्म होगा तो इसका आप यह टीक्सर क्या ना होगा तो दोस्तो इसका exact answer होगा हमारा option number A यानि कि दुर्भाव हो जाएगा अगला कोच है दोस्तो हमारा दिये गए सब्द के समनार्थी सब्द का चैन करें दोस्तो यमुना है यमुना का समनार्थी क्या होगा समनार्थी पर तो दोस्तो समान अर्थवाला अर्कजा होगा या तड़ाग होगा या अपगा होगा या निम्रगा होगा दोस्तो इसमें exact answer क्या होगा तो दोस्तो इसमें exact answer होगा हमारा यमुना यमुना का समनार्थी समनार्थी मतलब कि यमुना का समनार्थ रखने मारा जो ऐसा option जो की डिक्तु यमना जैसा और सरता हो तो दोस्तो इसका इसका एकेक्टन से हो जाएगा हमारा आर्कजा आर्कजा को हम लोब करते हैं काली हंडी या सूरे सुता या रवीत नया या तरणी दोस्तो इसका अलावा होता है दोस्तो तगार तड़ाग तड़ाग को दोस्तों लोग बोलते हैं तलाब बोलते हैं सरोवर बोलते हैं या ताल बोलते हैं इसके लावा दोस्तों अपगा तो दोस्तों अपगा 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 दोस्तों इसी का प्रवाजी सब्द है तकार का अगले कोचे ने के तर जले दोस्तों अगला दुरूत का विलोम होगा हमारा option में A यानि की मंथर जी हैं दोस्तो इसके लबाद दोस्तो अद्रेवेत का दोस्तो विलोम क्या होगा दोस्तो इसका हो जाएगा द्वेत और ड्वेत का विलोम क्या हो जाएगा दोस्तों द्वेत हो जाएगा इसके लावा दोस्तों है जड़ तो जड़ का विलोम क्या हो जाएगा दोस्तों चेतन हो जाएगा इसके लावा दोस्तों वेग का विलोम क्या हो जाएगा दोस्तों इस्थीर हो जाएगा वेग का विलोम नमर सी यानि की सूखी डाली हो जाएगा नेक्ट को चाहिए दोस्तों हमरा रात दस बजे से दिल्ली में जक्सन से हम कस्मीर मेल में सवार हुए तो दोस्तों रेखांकिक भाग के जग़ा पे कौन सा इसमें से सूटेबल वाक के बैठेगा तो दोस्तों अप्शन में एक हैं अप्शन में B है दोस्तों रात दस बजे तक दिल्ली में जक्सन में हम या अप्शन में C है दोस्तों रात दस बजे से दिल्ली के जक्सन से हम या D है दोस्तों रात दस बजे से दिल्ली के जक्सन से हम तो दोस्तों इसका एक्टन से क्या होगा तो दोस्तों इसका एक्टन स ये दिल्ली के जक्षन से हम कसमीर मेल में सवात हुए हैं अलग हो चैन्त हैं क्या ड़ी तो दोस्तो इसका इक या होता है मैला गंदा मलीन या वी मल, तो दोस्तो इसका एक्टेंसर हमारा मलीन हो जाएगा, यानि कि option number C, दोस्तो मलीन, मलीन जो होता है निर्मल का विलोम होता है, अलाग उचे हैं दोस्तो हमारा कलेजा ठंडा होना, कलेजा ठंडा होना मुहाबरे का क्या आर्थ होगा, तो मन में सांती होना, धिरज रख प्रिय होना या बहुत दुखी होना, तो दोस्तो इसका एक्टेंसर क्या होगा, तो दोस्तो इसका एक्टेंसर होगा, हमारा मन में सांती होना, नहीं कहां है, तो दोस्तो इसका एक्टेंसर क्या होगा, उसे व्याक्रन का अच्छा बोध है, option में A है दोस्तो, आभास, हो सकता है समझ हो सकता है या भान हो सकता है तो दोस्तों इसमें ज्यान हो जाएगा उसे ब्यक्रण का अच्छा ज्यान है अलाको चैने दोस्तों हमारा डिये गए सब्द का समनार्थी सब्द चुने युक्ति युक्ति का समनार्थी क्या होगा युक्त होगा उपाई होगा य योगेता कर सकते हैं चतुराई कर सकते हैं होसयारी कर सकते हैं दोस्ट युक्त का मतलब या जूडा हुआ या मिस्टिक या सन्योग्त ठीक, दोस्तों अले कोछन की तरफ चलते हैं इसका एक आंसर क्या होगा उपाय होगा या यह अप्शनमेर B होगा अले कोछन के डब चलते हैं दोस्तों अगला कोछन है हमारा प्राथणा या निवेधन करने वाला उसको क्या करते हैं तो अगले कोछचे कि इता प्रातू नीवीदन करते हैं अंगले कोचे के तब करने हैं थाorts inclusive डिपीधक हुग थो आफाल विषार्ण का बीजों क्या होगा तो विराट हो जाएगा छलिक हो हो जाएगा तो दोस्तों बिशाल जो विलोम होता है और क्या होता है दो दोस्तों मतलब लगू कितल 5 तो साखत होता है वीक्राल का मैं दो क्या होजाएगा दोस्तों अकराल हो जाएगा अला कोच हैं दोस्तों हमारा कई रेलवे के करमचारियों की गिरफतारी हुई हैं दोस्तों कई रेलवे के करमचारियों की गिरफतारी हुई तो इसमें क्या कोई टूटी है अगर कोई टूटी है तो उसको बताना है जैसे कई रेलवे के तो अगर इसमें टूटी हेंगों यह तो और तो यह ओंग तो ठीन होगा कोई टूटी नहीं है तो चार सही होगा तो दोस्तो यहां पर रेलवेज की नमर गिलत है करम खेम्चार्यों की ग्रफ्तारी मंदा-otted का वाला वाक्यांस नतले दोस्तों के समवान हो उसके लिए क्या लिख सकते हैं डस मुख्ष लग सकते हैं चंद्रमुख्षud को करते हैं चंद्रमुख अगला कोच है दोस्तों हमारा श्याम को रोगी पर डैस आ गई दया आ गई या बनस्पती आ गई या कृपा आ गई या अनुपता आ गई तो दोस्तों इसका एंसर क्या होगा तो स्याम को रोगी पर दया आ गई अगला कोच है दोस्तों हमारा मैंने सारा माल उसके हाथ में बेच दिया है option में A है दोस्तो मैंने सारा माल option में B है दोस्तो दिया है option में C है दोस्तो उसके हाथ में या option में D है दोस्तो बेच तो दोस्तो इसमें ठूटी क्या है मैंने सारा माल उसके हाथ में बेच दिया है नहीं ना उसके हाथ में बेच दिया नहीं होगा यानि कि उसके हाथ में बेच दिया option number C जो है हमारा बिल्कुल सही है कि यह वाला जो है truth upon है तो दोस्तों इसमें सही वाक्य क्या होगा तो दोस्तों सही वाक्य होगा मैंने सारा माल उसको बेच दिया अगला कोचने दोस्तो हमारा कोयल कोयल का समना थी या प्रवाची सब्द क्या होगा तो दोस्तो कोयल को क्या हम लोग का कहते हैं या कीड कहते हैं या सिखी कहते हैं या कोकिला कहते हैं तो दोस्तो इसका एक्जाइक टेंसर हमारा option number D यानि कि कोयल को जो हम लोग कोकिला कहते ह अला कुछ हैं दोस्तों हमारा भाई साहब को मुझे एक रूपया दिया दोस्तों इसमें जो रिखांकित भाग हैं उसके जगा पर क्या भराएगा भाई साहब द्वारा भाई साहब या किसी बदलाव गया सकता है या भाई साहब ने तो दोस्तों भाई साहब ने मुझे एक दिया जो कि इसका exact हो जाएगा अला कुछ है दोस्तो हमारा उपर की और जाने वाला वाक्यांस के लिए एक सब्द होगा अगामी प्रतिगामी उधगामी या अगोगामी तो दोस्तो उपर की जाने वाला जो उपर की जाता है उसको हम लोग क्या करते हैं उधगामी दोस्तो प्रतिघामी प्रति यह जाता है फिर कre형 जो आगे करता है इंब लो उसके लिएता में अगो गामी निचे की तरब चलता हूँ अल़्ेकुय दोस्ते मारा रोगी ने चिकतसक से में 10 लिया अप्र Argie 200 मंत्रम लिया अप्रेथ वह स्वाय ओप्समाश है चिकिछाला लिया तो दोस्तों इसका एक्जैक्ट एंसर क्या होगा दोस्तों रोगी ने चिकित्सक से क्या लिया तो दोस्तों रोगी ने चिकित्सक से परामर्स लिया अगला कोच नहीं है दोस्तों दोस्तों सकीला भुपाली प्रसीद कब कब वाली गाईका हैं सकीला भुपाली प्रसी तो सकीला भोपाली में चूटी है या प्रसीड काब्यवाली में चूटी है या गाईका में चूटी है या इसमें कोई चूटी नहीं है तो दोस्तो इसका एक्जेक्ट अंसर क्या होगा तो दोस्तो इसका एक्जेक्ट अंसर होगा हमारा काब्यवाली गाईका है दोस्तो काब कंऺर गपाली प्रसीद का हैं जो है गोपाली प्रसीद का Crist où यह राग में कूढ अ आग में कुढना का SH?' आग में कुझने का क्या मतलब होता है जान जूकिन में डालना कि जिसके 10 आननध है और आम है या कवीर है या कवी दिनकर है तो दोस्तो वह दसानन्ध नेक्ष्ट सेमन दोस्तों सिचक ने उन छात्रों को पूछा तो इसमें क्या तूटी है दोस्तो तो दोस्तो पूछा तूटी है या कोई तूटी नहीं है या उन छात्रों को तूटी है या सिच्छक ने तूटी है तो दोस्तो इसका एक्ट अंसर क्या होगा तो दोस्तो उन छात्रों को उन छात्रों को में छेगने हमारा थिक परिणाम देने वाले वाक्यां उपक्युदत सब्सक्थ होगा ओप्सण में A है दोस्तो हमारा निम्लीखित में से सुद्व़क वर्तनी वाले festivalsो को जाने ओस्टोप्सिंषज में क्या हो गाएं तो दोस्तो इसका एक्zessट अंसर होगा चानर होगा कि इसका एक्ड harvest अमआ्याक्नित होगा अलाग अब वह से आज साल का पहला तुफान च् Velže नाचा या उठा तो दोस्तो आज इस साल का पहला तुफान आया अला कोच है दोस्तो हमारा पिता जी मेरे परिच्छा फल से संतुष्ट नहीं हुए तो इसमें टूटे क्या है दोस्तो संतुष्ट है दोस्तो यहां संतुष्ट लिखा हुआ है संतुष्ट नहीं संतुष्ट इधर, घर में यही दसा है, अगला कोषिन दोस्तों हमmare जनता के अंदर असंतोस फेल गया, option में A जोस्तों किया होगा तो दोस्तों स्कpose किया होगा तो दोस्तों स्का 17 Bu हो जाएगा हमारा option number C यानि कि जनता में जनता की करें पर दोस्तों जनता में असंतुस्त फैल गया यह जनता की अंदर नहीं पर लोटाना दोस्तों बाधा तूर होना या बेचैन होना या अर्चने पैदा करना या संकट में डालना तो दोस्तों इसका एक टेंसर क्या होगा तो दोस्तो इसका एक्जेक टेंसर हो जाएगा हमारा बेचैन होना यानि की काटो पर लुटाना जी है दोस्तो इसके लावा दोस्तो रास्ता साफ होना रासा साफ होना का मतलब होता है दोस्तों बाधा दूर होना ठीक है दोस्तों इसके लाव दोस्तों बाधाय उत्पन करना या अर्चन पैदा करना इसके लाव दोस्तों काटों में घसितना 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 काटों विलोम होगा का चीरायू अलबायू और वस्था या दिर्ग्र तो दोस्तों इसमें एक्ट एक्ट एंसर क्या होगा तो दोस्तों इसमें एक्ट एंसर होगा सब्सक्राइब ने इसके लिए पैठेगा तो गाने का कसरत कर रहा हूं इसके लिए अभ्यास कर रहा हूं तो दोस्तो इसमें क्या होगा exact answer तो दोस्तो मैं गाने का अभ्यास कर रहा हूँ अगला कोश है दोस्तो हमारा निमलीखित में से असुद वर्तनी वाले सब्द के चैन करें दोस्तो असुद वर्तनी असुद वर्तनी वाले सब्द इसमें से कौन सा है दोस्तो दसारा है डार धीची है दोस्तो ताज्यूब है और यह जोतिसी है तो दोस्तो इसका एक्जेक्चन से क्या होगा तो दोस्तो इसका एक्जेक्चन से हो जाएगा हमारा दार धीची जो डार धीची है दोस्तो ओ जो है बिल्कुल भी हमारा सुध वर्तनी वाला सब्द है अगला कुछ है दोस्तों हमारा नलीन किसका प्रवाची है जल का कमल का स्वर्ग का या कपड़ा का तो दोस्तों जो नलीन है ओ हमारा कमल का प्रवाची है अगला कुछ है दोस्तों हमारा ओप में आना मुहाबरे का क्या आर्थ होगा आपे में आना मुहाबरे का क्या दोस्तों इसका आपे में नाना का क्या अर्थ होगा दोस्तों आपे में आना कोस में आधो ऑले कोचने कितब चरले अगला कोचने हमारा बारिस की बुन्दे बारिस की बुन्दे डैस रही है तो दोस्तो बारिस की बुन्दे टपक रही है या रिस रही है या बरस रही है या गिर रही है तो दोस्तो बारिस की जो बुन्दे है वो क्या होती है तो दोस्तो बारिस की बुन्दे टपकती है ठीक है दोस्तो आप्सिन कहतना है तो दोस्तों इसका यांगर होगा तो ग्हारा होगा नहीं कि अर्फ समनार्थी होगा क्या होगा तो थो ग्हार को जो है उसका आपी उन्हे कुछ और था इस सिसमें देवी एक विद्वान महिला थी बताना है तो एक विद्वान या या को IT ने यह महिलाद थी स्क्रेवाट किया होगा दोस्तों इसका याउपशनर आपसंक्तव होगहने है उप्सणर आए यह बिद्वान अलंगयों होगहने षाइंड तो समय को तो में इमारा डिए डीक सब्दे के विलोहम सब्द का चाहन करें दोस्तो आक आसक्त तो आसक्त का विलोम क्या होगा हज़ा लिए निन्दा यह या अनासक्त दोस्तो इसका न которую दोस्तों इसका एक्चेक्ट अनासक्त 23 however जाता है कि यानि की आपशन benefit होने वाला है दोस्तों आप यकीन मानिए दोस्तों कि जिस टाइप के questions हम करवा रहे हैं उसी टाइप के questions आपके exam में पुछे जाएंगे यह मेरा वादा है आपसे दोस्तों आप इस class को लिजिए daily by daily दोस्तों हम लोग 80 questions का series करने वाले हैं दोस्तों और कुछ ही समय में आप लोगा हिंदी का जो class है आप लोगा हिंदी का प्रैक्टिस उस पर बहुत ही अच्छा पकड़ बन जाएगा और दोस्तों आप exam में हिंदी में 40 में 40 मार्स लाने में आप जरूर से जरूर सफल हो पाएंगे तो